नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको ब्रीधिंग की करेक्ट टेक्नीक बताता हूँ, सही लेंग से ब्रीध कैसे लें, जिससे हम हेल्थी रहे हुए हम क्या करते हैं, ब्रीधिंग में सबसे बड़ी मिस्तेक करते हैं, इन्हेल करते हैं और एक्सेल करते हैं, जो हम एक्सेल करत तो जादा फोर से ब्रीद को एक्सेल करते हैं उससे क्या होता है कि क्या होता है जादा मात्रा में बाहर निकलने से भीमारियां हमारे करीब आते हैं इसमें क्या होता है कार्बन भी मिच्सरीर अशुद्यों हमारे शुरीर की अशुद्यों को लेकर आप अक्सेल कर देश कर देते हैं तो चार्बन को चुछपी से निकमी हो जागते हैं कि इसलिए आपने देखो कि बहुत सारे लोग जान करते हैं तो मुझ जादा बीमार पढ़ने लगते हैं उनकी ब्रीथ तो सुलो होती है एक्सेलेशन में फोर्स बढ़ जाता तो मस्तिष्क में ऑक्सीजन की कमी कबराहर चपकर आना ऐसा मेरा बहुत सारे लोगों के साथ करता है इन्हेलेशन और एकसेलेशन के फोर्सको मैनेज करना जिस फोर्स से इन्हेल कर रहे है उसे पोर से एक्सेल करेंगे ब्रीथ को तो दोनों में बैलेंस आ जाएगा जितने इन साथाम्य जब आप फोर्स को मैनेज करों गी मेंटेन करोंगे तो आपके एवेर्नेस भी बढ़ेगी जब आपका सारा थ्यान सांसों पर अधिक से दिख समय रहेगा तो विचार अपने आप मिनिमाईज हो जाएंगी और कम हो जाएंगी खतम हो जाएंगे एवेर्नेस बढ़ने से क्या होगा आप अपने आप मेडिनेशन में जाने लगोंगे दिखिए ध्यान की कोई भी विधी नहीं सभी विधिया क्या है इल्यूज है वो तो एक रास्ता है किसी भी तरह से विचार शूर में होने का उसके लिए कहीं ना कहीं अपनी चेतना को हमे लगाना पड़ता है मन को लगाना पड़ता है तो आप इस तरह से ब्रीधिंग बैलेंस बनाओ इससे आपको जबर्जस्त हेल्थ मिलेगी थोड़े दिन आपको अंकमपर्टिबल लग सब्सक्ति दीरे अपको अध्या सुझाएगा तो इन्हेल और एक्सेल में आपका पोर बहुत देते रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर एक एक वीडियो को कही कही बार देखें तो इसकी बढ़े गया निए अपको एक ही बार देखोंगे आप फिर कुछका कुछ समझ लोगे और फिल कुछ करने लोग हो तो बार बार देखने से वीडियो समझ में आप आप झाप बोशथ कि यह दो बोजा दो